इस संसार का आसरा कैसे छूटे? भगवान से विरोधी जो भाव हैं उनमें उदासीनता क्या है और वो कैसे हो, इस बारे में नारद भक्ति दर्शन में सूत्र की व्याख्या करते हुए स्वामी अखंडानंद सरस्वती जी महाराज कहते हैं, निरोध की दूसरी परिभाषा में यह कहा गया कि भगवान में अनन्यता और उनके एवं उनकी भक्ति के विरोधी तत्वों के प्रति उदासीनता भी निरोध है। इसमें उदासीनता क्या है यह बता रहे हैं। लोके वेदेषु तद अनुकूल आचरणम तद विरोधीषु उदासीनता। लोक व्यवहार में और शास्त्रीय कर्मों में भगवान एवं भक्ति के अनुकूल आचरण करना ही भगवद विरोधी व्यवहारों के प्रति उदासीन रहना है। करना वह जिससे भगवान प्रसन्न हो। भक्त के लिए अश्वमेध राजसूय यज्ञ करना आवश्यक नहीं है। शेन याग रूपी अभिचार की भी आवश्यकता नहीं है। ऐसा कोई भी कार्य भक्त को नहीं करना चाहिए जिससे भजन छूट जाए। कुछ लोग परोपकारी होते हैं माना, जैसे मैं एक बार दिल्ली गया, वहां के एक सुप्रसिद्ध भक्तराज ने मेरे प्रवचन की व्यवस्था की। प्रवचन के प्रारंभ में उन्होंने लाउड स्पीकर पर मेरी बहुत प्रशंसा की कि स्वामी जी के प्रवचनों में तो अमृत वर्षा होती है, बड़े सौभाग्य से हमें यह अवसर मिला है। किंतु मैंने जब बोलना प्रारंभ किया तो वे धीरे से उठकर कहीं चाय पीने चले गए। घर जाकर फिर प्रवचन के अंत में लौटे और फिर प्रवचन की मुक्त कंठ से प्रशंसा करने लगे। ऐसे लोग इसलिए ऐसे आयोजन करते हैं कि दूसरों का कल्याण हो सके। उन्हें यह अभिमानजन्य सुख होता है कि हमने दूसरों को सुनने का अवसर दिया, हमने स्वामी जी की व्यवस्था की और लोगों को सत्संग, भगवान के अमृत प्रवचन का आनंद दिलवाया है। ये सब हमने किया है। ऐसा अभिमानजन्य सुख उनको होता है। अब उदासीन का अर्थ है उत आसीन, ऊपर बैठना। जैसे तुम भवन की छठी मंजिल पर बैठे हो, सड़क पर बालक परस्पर लड़ रहे हैं, उन्हें छुड़ाने वाले आएंगे ही, तुम ऊपर से चिल्लाओ मत और कूदो भी मत।
कोई पर्वत की चोटी पर बैठा है, अब यदि नीचे मैदान में बाढ़ आती है तो उसका क्या बिगड़ता है? संसार के जिस स्तर में वैर है, विरोध है, ईर्ष्या है, द्वेष है, लड़ाई झगड़ा है, उसमें तुम मत उतरो। अपने को तो भगवान के चरणारविंद में ही रखो। यह है उदासीनता। संसार से अपने आप वैराग्य हो जाएगा यदि तुमने भगवान में अपना मन लगा दिया तो। ये राग द्वेष, ईर्ष्या, भय सब नष्ट हो जाएंगे अपने आप यदि भगवान में मन लगा दिया तो। यही है उदासीनता। भक्ति में लगने पर शास्त्रीय मर्यादा का क्या होगा, यह बात इस सूत्र में समझाई गई है। देखो, राग का अभाव वैराग्य नहीं है, क्योंकि राग का अभाव भाव का निरोधक नहीं है। यह नियम है कि अभाव भाव का निरोध नहीं करता, उसे रोकता नहीं है। जो मर गया वह जीवित का निरोध कैसे करेगा, ये बताओ। घट का प्रध्वंसा भाव घट का निरोध नहीं कर सकता। अतः राग द्वेष मिटाने के लिए एक भावात्मक वृत्ति चाहिए। इसके लिए अपेक्षा है आत्मा आकार की वृत्ति या भगवान के आकार की वृत्ति, भगवान की शरण में जाने की वृत्ति। आत्मा के आकार की वृत्ति होने से जो अनात्मा आकार की वृत्ति है उसका, और भगवान के आकार की वृत्ति होने से जो जगत के आकार की वृत्ति है उसका तिरस्कार हो जाएगा। अर्थात यदि आप सदा भगवान का चिंतन करते हो तो इस संसार का, इन क्षणभंगुर पदार्थों का चिंतन तुमसे हो नहीं पाएगा। भक्ति जब हृदय में आ जाएगी तो भगवान हृदय में बस जाएंगे, फिर वहां संसार को जगह नहीं मिलेगी। इस संसार का अपने आप तिरस्कार हो जाएगा। एक स्थान पर मन लगे तो अन्यत्र से स्वयं हट जाता है। अतएव या तो योग अभ्यास के द्वारा या वेदांत के चिंतन से आत्मा के आकार की वृत्ति बनाओ, या भक्ति के द्वारा वृत्ति को, अपने चिंतन को, अपने मन के विचारों को भगवान के आकार का कर दो। संसार को मिथ्या समझने मात्र से वैराग्य नहीं होगा। तुमने अपने मन में यह कह दिया कि यह संसार तो क्षणभंगुर है, इससे केवल वैराग्य तुम्हारे अंदर पैदा नहीं हो जाएगा। संसार को मिथ्या समझोगे तो राग भी मिथ्या ही लगेगा।
तब राग को मिटाने की आवश्यकता ही नहीं जान पड़ेगी। तब तो कह दोगे ये राग द्वेष झूठे हैं। किंतु यदि संसार से विलक्षण ब्रह्म सुख की चाह हो तो राग द्वेष का मिटना आवश्यक है। ये राग द्वेष या तो विलक्षण आत्म सुख की चाह से मिटते हैं या भगवत प्राप्ति की चाह से मिटेंगे। वैसे तो सब ब्रह्म ही है, किंतु राग द्वेष मिटे बिना ब्रह्म के आकार का चिंतन हमसे हो नहीं पाएगा। हम भगवान की शरण में जा नहीं पाएंगे, अपने आप को पहचान नहीं पाएंगे। इसलिए आवश्यक है कि राग द्वेष हमारे मिट जाएं, हमारे क्रोध, लोभ, मोह, मद, भय, ईर्ष्या, ये सब मिट जाएं। तब हम भगवान के आकार की वृत्ति अपने अंतःकरण में लाने में सक्षम होंगे। लौकिक और वैदिक कर्म छोड़ने नहीं है। बालक है तो उसका मुंडन, यज्ञोपवीत आदि संस्कार करने ही चाहिए और जीविका उपार्जन के लिए खेती, व्यापार इत्यादि भी करना ही चाहिए। किंतु करना चाहिए सब भगवान की आज्ञा, शास्त्र की मर्यादा के अनुसार तथा भगवान को समर्पित करने के लिए। हम लोक या वेद के सेवक नहीं हैं, हम तो सेवक हैं भगवान के। भक्त में ये छह बातें विशेष आवश्यक होती हैं। पहला, भगवान के ही अनुकूल चलने का संकल्प उसमें होता है। दूसरा, जो भी भगवान के प्रतिकूल है, भगवान के विरोध में है, उसका त्याग वह कर सकता है। तीसरा, संकट में भगवान अवश्य रक्षा करेंगे, यह उसे विश्वास होता है। चौथा, संकट आने पर भगवान को ही वह पुकारता है। पांचवा, सदा अपने को भगवान के चरणों में डाले रखता है। और छठा, अभिमान किसी बात का नहीं करता। भक्त लौकिक आचरण के समय भी इन छह बातों का आचरण करता है। अतः ये बातें उसके स्वभाव में बैठ जाती हैं गहरे से। वेद में तो अनेक बातें हैं, उसमें तो हिंसा के शेन याग, पशु याग के भी विधान हैं, पुत्रेष्टि याग आदि सकाम विधान भी हैं। भक्त के लिए तो वेद शास्त्र में भी जो भगवद अनुकूल आचरण के विधान है वे ही पालनीय हैं। पूरा वेद भक्त को पालनीय नहीं है। जो सकाम कर्म है वेद के, वे भक्त को पालनीय नहीं है, उनकी पालना भक्त को नहीं करनी चाहिए। भगवान नामोच्चारण से ही उसके कोटि कोटि याग पूरे हो जाते हैं। वेद में अधिकारी के भेद से विभिन्न कर्मों के विधान हैं, उसमें मारण आदि प्रयोग भी हैं।
भक्त ऐसे विधानों का आचरण नहीं करता। वेद का मंत्र भाग कर्म की प्रधानता से है। पूर्व मीमांसा के आचार्य कर्म को ही ईश्वर मानते हैं, पर वेद त्रिगुणात्मक है। त्रैगुण्य विषया वेदाः। त्रिगुणात्मक अधिकारियों के लिए उनके स्वभाव एवं अधिकार के अनुरूप वेद के विधान हैं। अतः वेद का खंडन या वेद की निंदा भक्त को नहीं करनी चाहिए। किंतु वेद में भक्ति के प्रतिकूल जो विधान पड़ते हैं, उन्हें अन्य अधिकारियों के लिए समझकर उनके प्रति उदासीन हो जाना चाहिए। अपने लिए जितना विधान भजन के अनुकूल लगता है, उतने का ही आचरण करना चाहिए। वेद में तो सन्यासी का आचरण भी बतलाया है, गृहस्थ उसका पालन कहाँ करता है, अथवा सन्यासी कहाँ गृहस्थ के लिए बताए गए धर्म का पालन करता है। इस प्रकार अन्य के लिए विहित धर्म का पालन न करना वेद का खंडन या निंदा नहीं है। भक्त को तो केवल भगवान के अनुकूल ही आचरण करना चाहिए, यही उसका सबसे प्रधान कर्म है।